इस बात से तो आप भी सहमत होंगे कि हम सभी के लिए fit और healthy रहना बहुत जरूरी है पर अगर आप fit और healthy रहना चाहते हैं तो बहुत जरूरी है कि आप अपने खाने पीने के lift में से कुछ चीजों को पूरी तरह से निकाल दें और जिन चीजों को आपको अपने जिन्देगी से निकाल देना चाहिए उनमें सबसे पहला नंबर सभी तरह की cold drinks का होगा और अगर आप जानना चाहते हैं कि cold drink पीने से आपके शरीर को क्या नुक्सान हो सकते हैं तो प्लीज इस पूरे वीडियो को जरूर देखिए बीच में मच छोड़िएगा पर हम आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपसे यही request करूँगा कि प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको आगे भी वीडियो मेरे दुरंत देखने को मिल सकें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक और शेर जरूर कीजिएगा पानी की कमी हो सकती है कई लोग प्यास लगने पर पानी की जगे कोल्टरिंग या सोड़ा पीना पसंद करते हैं पर वो ये नहीं जानते कि सोड़ा या कोल्टरिंग पीने से पानी की कमी बढ़ सकती है ये तो आप जानते ही होंगे कि हमारे शरीर का एक बड़ा हिश्या पानी से बना होता है और जब आप पेशाप करते हैं, पसीना बहाते हैं या सांस लेते हैं तो शरीर का पानी भी कम होने लगता है जितनी भी ठरह कि कॉल्टिंग मार्केट में मिलते हैं उन में से अधिकतर में ऐसी चीजे होती हैं जिन से पशाप करने की मातरा बढ़ जाती है और उसकी वज़े से आपके शरीर में पानी की कमी भी हो जाती है इसके साथ ही cold drink में sodium भी होता है जो कि शरीर की कोशिकाओं से पानी खींच लेता है और शरीर में पानी की कमी होने अलगती है यानि कि cold drink कुछ समय के लिए आपकी प्यास तो बुझा सकता है लेकिन आपके शरीर में पानी की कमी भी कर देता है और पानी की कमी से आपको क्या नुक्सान हो सकते हैं अगर वो आप जानना चाहते हैं तो आप वो इस वीडियो में देख सकते हैं शकर बहुत ज़्यादा होती है अधिकतर कोल ट्रिंक्स में बहुत ज़्यादा शकर होती है और कई कोल्ड रिंग में 30-40 ग्राम तक शकर हो सकती है इतनी ज़्यादा शकर एक साथ शरीर में जाने से शरीर में बलड शुगर एकदम से बढ़ जाता है जिससे चकर भी आ सकते हैं और कई लोगों को दिल की बिमारियों का भी खत्रा रहता है याने आपको दिल का दौरा पढ़ सकता है या ऐसे ही दूशरी समस्याएं हो सकती है और अगर आप रोज ही कोल्ड रिंग पीने के आदी हैं तो उससे आपको डाइबेटीज भी हो सकती है और मुझे ही बताने की जरूरत बिलकुल भी नहीं है कि अगर आपको डाइबेटीज हो गया तो बहुत सारी दूशरी बीमारियां भी आपको अपना शिकार बना लेंगी तो इन बीमारियों से बचने के लिए सबसे अच्छा तरीका यही होगा कि आप कोल्ड रिंग को बिलकुल ना पियें आपका वजन बढ़ जाएगा जब आप अपने शरीर की जरूरत से ज़्यादा कैलोरीज लेते हैं तो आपका वजन बढ़ने लगता है आम तार पर एक 300 मिली लेटर कोल्ड रिंग की बोतल में 140 कैलोरीज होती हैं और इस कैलोरीज में आपके शरीर की लिए कोई भी पोशक तत्व नहीं होते है और अगर आप एक कोल्ड रिंग रोज पीते हैं और इस कैलोरीज को बढ़ नहीं करते हैं तो एक महिने में आपका वजन कम से कम 10 किलो बढ़ जाएगा और अगर आप एक साल तक रोज कोल्डरिंग पीते रहें तो एक साल में आपका वजन 6-8 किलो बढ़ जाएगा ये सिर्फ एक कोल्डरिंग पीने के नतीजे रहेंगे सोचिए अगर आप तीन कोल्डरिंग पीते हैं तो क्या होगा और इसके साथ ही कोल्टरिंग की वज़े से आपको ज्यादा मीठा खाने कमन करेगा और वो मीठा खाना भी आपका वज़न बिल्कुल बढ़ाएगा इस बात में कोई दो राय नहीं है तो अगर आप वज़न कंट्रोल में रखना चाहते हैं तो भी अच्छा यही होगा कि आप कोल्टरिंग ना पियें आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाएगी हड्डियों और दांतों की मजबूती के लिए शरीर में परियात मात्रा आमें कैल्शियम होना बहुत ज़रूरी है जब आप कोल्टरिंग पीते हैं तो उसमें मौझूद फास्पोरिक एसेड हड्डियों की कैल्शियम को कम कर देता है और जो कैल्शियम शरीर खाता है या आप जिस कैल्शियम को शरीर में लेते हैं तो शरीर भी उस कैल्शियम को अब्जॉर नहीं कर पाता और हड़ियों की कमजोरी और बढ़ती जाती है यानि कि आपके दात कमजोर हो जाएंगे आपकी हड़ियां कमजोर हो जाएंगे और तो में तो ये समस्या और भी ज़्यादा हो सकती है क्योंकि उनकी हड़ियां काफी कमजोर होती है और केल्शियम की कारण केल्शियम की कमी के कारण उनकी हड्डियों की कमजोरी ज्यादा हो जाएगी और उनकी हड्डियों को तूटने का खत्रा बन जाएगा पर मैं यही सलह दूँगा कि ना औरतों को ना आदमियों को किसी को भी कॉल्डरिंग नहीं पिना चाहिए अगर आप अपने दात और हड़ियों को मजबूत रखना चाहते हैं जो आखरी बात मैं आपको बताने वाला हूँ जो cold drinks आपको नहीं पीना चाहिए उसमें ये होती है कि कई cold drinks में नुक्सान दायक chemicals होते हैं cold drinks में कई ऐसे chemicals भी होते हैं कि बहुत नुक्सान दायक हो सकते हैं लेकिन कमपनियां उन chemicals को थोड़ी मातरा में डालती हैं इसलिए नियमों के हुशाब से उन्हें रोका तो नहीं जा सकता लेकिन जब आप लगातार cold drinks पीते हैं तो वो chemicals आपके शरीर को बहुत ज़्यादा नुक्सान पहुचाते हैं और इन chemicals से बचने का सिर्फ एक ही तरीका है कि आप cold drinks पीए ही नहीं तो आप chemical से भी बचे रहेंगे और इसके पहले मैंने जितनी भी तकलीफे बताई हैं या समस्याओं बताई उन समस्याओं से भी मुक्त रहेंगे इसके साथ ही cold drinks पीने से बहुत सारे दूसरे और भी नुक्सान हो सकते हैं जो कि आपको आले वीडियो में पता चलते रहेंगे तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा थैंक्यू वेरी मच